लालो यादव एक जून की तैयारी में कमर कस रहे हैं अपने वूट बैंक को जोड़ने के लिए मौला नाओं और पीर बाबा की दरगाहों पर सजदा कर रहे हैं तो वहीं दूसरी और तेजस्ट्री यादव राहूल गांधी के साथ लंच पार्टी कर रहे हैं और आखरी चे ये नए तरीके की राजनीती है जो अब राहूल गांधी के इंस्ट्रग्राम अकाउंट पर भोजन के इस वीडियो के सहारे चल रही है कभी सभा के बीच, कभी सभा से पहले, कभी सभा के बाद में तो कभी रेस्ट मोड में विज्ञान कहता है कि मनुष्य को जीने के लिए संतुलित आहार चाहिए, न कम न ज्यादा, एक दम सादा, एक दम संतुलित, यहां भी एक बैलेंस कायम है और वो बैलेंस है नियमित अंतराल पर सामने आने वाले ऐसे वीडियो का कभी तेजस्वी यादव मुकेश सहानी के साथ मचली खाने का वीडियो शेयर करते हैं, कभी चुनावी सबा के बीच केक शेयरिंग होती है तो कभी राहुल गांधी बेहन मीशा भारती के साथ इस तरह भोजन का आनंद लेते हैं और मोधी सरकार के निंदा सुख में डूब जाते हैं यह जो कह रहे हैं कि मैं बगवान का काफ रपता हूँ तो बिहार के चुनाओं में आपको क्या लग रहा है शुरू से मैं कहते रहा हूँ शौक्तारमाज वाला रिजल्ट आई जो है ना यूपी में और बिहार में यह बहुत असान ने रहे हैं लोग काम देखना चाहते हैं दसल मोका रिया कुछ ली क्या भीहार किना तो पीपल समझ चुके है कि मोधी जूड बहुत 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 है बट नॉन्स्टॉड जूड बहुते हैं नेचरली बिलकुल बिना जिजग के, comfortably अब बिना सोचे समझे बोलते हैं दरसल सियासत में कोई बात बिना मतलब बिना अधार के नहीं होती इन वीडियो के जरीए भी लगातार ऐसे ही मैसेज दिये जा रही है कि गड़बंदन में सब कुछ ठीक है, सब कुछ अच्छा है, सब कुछ एक जुट है कि लंच डिनर वाली ये राजनीती किसको कितना रास आती है